Karan जौहर की कंपनी पर टूटा आर्थिक संकट। सूत्रों के मुताबिक Karan जौहर की कंपनी Dharma प्रोडक्शन इस वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही है। Karan जौहर मार्केट से फंडिंग जुटाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन करण को मार्केट से पैसा मिल ही नहीं रहा है। करण के अभी कई सारे प्रोजेक्ट हैं जिनका प्रोडक्शन बीच में ही अटक गया है। ये प्रोजेक्ट्स बहुत बड़े हैं और ऐसे में कुछ प्रोजेक्ट तो ऐसे भी है जो करण के कैंसिल ही हो गए हैं। Karan जौहर की Dharma प्रोडक्शंस अच्छी तब तक चल रही थी जब तक फॉक्स स्टार Karan जौहर के इस प्रोडक्शन हाउस में पैसा लगा रहा था, लेकिन अब फॉक्स स्टार ने इंडिया से अपना बिजनेस ही वाइंड अप कर लिया है। ऐसे में Karan जौहर को बहुत सारी फिल्में जो है वो रोकनी पड़ गई। ब्रह्मास्त्र अभी तक अटकी हुई है। इसके अलावा तख्त फिल्म, इसको तो करण ने कैंसिल ही कर दिया, लेकिन उन फिल्मों का क्या जिनका प्रोडक्शन बीच में अटका हुआ है। ऐसे में खबर आई थी कि Karan जौहर ने लंदन की कंपनी लाइका के साथ एक डील की है। लाइका फिल्म प्रोडक्शन में भी पैसा इन्वेस्ट करती है, साउथ इंडस्ट्री में भी लाइका ने बड़ी-बड़ी फिल्मों को स्पॉन्सर किया है। तो ऐसे में करण ने लाइका के साथ हाथ मिलाया था और लाइका के साथ करण की एक अच्छी डील हुई थी, जिसके बाद Karan जौहर की कंपनी में फिर से काम शुरू होने जा रहा था। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि लाइका ने भी करण से ये डील तोड़ दी है। यही कारण है कि Karan जौहर के कई प्रोजेक्ट्स बीच में ही अटक गए हैं, जिसमें से एक प्रोजेक्ट जाह्नवी कपूर का गुड लक जेरी भी है। ये फिल्म बहुत ही छोटे बजट की है, लेकिन उसके बावजूद इसकी शूटिंग अटक चुकी है। दोस्ताना 2 तो वैसे ही अटकी हुई है। और उसके अलावा करण की जो धर्मेटिक एंटरटेनमेंट, जो नई उन्होंने कंपनी खोली Dharma की, उसके तहत सर्चिंग फॉर शीला और अजीब दास्ता जो बनाई गई, जिसको नेटफ्लिक्स पे हाल ही में रिलीज किया गया, उसका रिस्पॉन्स भी बहुत खराब आया और ये सीरीज भी फ्लॉप रही। तो इससे Karan जौहर की धर्मेटिक एंटरटेनमेंट की ब्रांड वैल्यू पर काफी असर पड़ा है। यही कारण है कि लाइका ने अब करण की कंपनी से हाथ खींच लिए हैं और रिपोर्ट्स तो ये भी कह रही है कि Karan जौहर अब मार्केट से फंडिंग उठाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मार्केट में इस वक्त कोविड की दूसरी लहर है और कोई भी फंड्स देने को तैयार नहीं है। तो ऐसे में Karan जौहर और उनकी टीम अपनी कंपनी का कुछ शेयर बेचने की भी बात कर रहे हैं और अगर सब कुछ सही रहा तो Dharma प्रोडक्शंस का कुछ हिस्सा मार्केट में बिक जाएगा। और वहीं अगर बात करें लाइका की, जिस कंपनी ने करण के साथ हाथ मिलाया था, तो ये कंपनी एक मोबाइल कंपनी है जो फिल्म प्रोडक्शन भी करती है और साउथ के कई मेगा प्रोजेक्ट्स में इस कंपनी ने पैसा लगा दिया, जिसमें से एक इंडियन 2 है और वो सारे प्रोजेक्ट्स भी आधे में अटके हैं। यही कारण है कि लाइका का बहुत पैसा साउथ में फंस गया है, इसीलिए अब वो बॉलीवुड में पैसा नहीं फंसाना चाह रहे हैं और करण से उन्होंने अपने हाथ खींच लिए हैं। ऐसे में करण के पास अब चारा नहीं है, या तो मार्केट से फंडिंग उठाए या फिर अपनी कंपनी का हिस्सा बेचे।